नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Concept Academy के यूट्यूब चैनल पर। और हम डिस्कस कर रहे थे UPSC EPFO का मॉडल पेपर 4। तो क्वेश्चन होंगे इस वाले सीरीज़ में आपके, या इस वाले जो आपका क्या होगा वीडियो होगा उसमें होगा 10 क्वेश्चन 61 से लेके 70 तक। लैंग्वेज जो होगी वो आपकी हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको मिल जाएगी। पीडीएफ आप ले सकते हैं बाद में टेलीग्राम ग्रुप से। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो लिखा हुआ what can be the maximum representation from the union territory to the Lok Sabha, ठीक है ना। तो ये अभी फिलहाल कितनी है मैक्सिमम आपकी 20 पे है, ठीक है ना। हिंदी में भी देखना है तो केंद्र शासित प्रदेशों से लोकसभा के कितने अधिकतम प्रतिनिधित्व क्या क्या हो सकता है, तो अधिकतम प्रतिनिधित्व आपका है 20 का। अगर बात करें तो लोकसभा की अगर बात करें, लोअर हाउस बोला जाता है आपका, या हाउस ऑफ पीपल्स इसे बोला जाता है। और राज्यसभा की अगर बात करें तो परमानेंट हाउस इसे बोला जाता है। और राज्यसभा की एक खासियत होती है वो डेजोल्यूट नहीं होता आपका, भंग नहीं होता। जबकि लोकसभा क्या होता है, हर पाँच साल बाद आपकी भंग कर दी जाती है। भंग कर दी जाती है मतलब क्या होता है, कार्यकाल खत्म हो जाता है। वैसे तो राज्यसभा का कार्यकाल भी छः होता है, पर आपने देखा होगा कि जो राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो क्या होता है, उनका कार्यकाल छः साल का होता है। और हर दो साल में क्या होता है, एक तिहाई जो आपके सदस्य होते हैं वो क्या होते हैं आपके रिटायर होते हैं और उनकी जगह नए आते हैं। राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती। अगर बात करेंगे लोअर हाउस की, अगर बात करेंगे किसकी, लोकसभा की, लोकसभा का जो आर्टिकल है, वैसे मैं बता दूं पार्लियामेंट का जो आर्टिकल है, अगर संसद की बात करेगा तो उसका आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा 79, आर्टिकल नंबर 79 है लोकसभा का जो आर्टिकल है। फिर राज्यसभा का आर्टिकल आता है। राज्यसभा का अगर आर्टिकल बोलूँगा राज्यसभा का, तो वो आर्टिकल आता है आपका 80, ये याद कर लेना। और लोकसभा का जो आर्टिकल है वो 81। अच्छा, लोअर हाउस जो है डिसॉल्व किस प्रकार से होगा, मतलब भंग किस तरीके से होता है, तो प्रेसिडेंट कर सकता है भंग प्रधानमंत्री की सलाह पर। तो ये आर्टिकल आपका जो एडवाइस होती है ना, एडवाइस, इसके लिए आर्टिकल है आपका आर्टिकल 75, जिसमें वो क्या करता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस पे, ठीक है, कोई फैसला लेता है राष्ट्रपति, तो डिसॉल्व हो सकता है। एक तो आपका पाँच हर साल हर हर पाँच साल में आपकी क्या होती है, लोकसभा भंग होती है, जैसे नए चुनाव होने होते हैं, ठीक है ना, कार्यकाल कंप्लीट होता है। पर दूसरा जो होता है कि पहले भी हो सकता है, पर उसके लिए क्या है कि प्रधानमंत्री क्या करेगा, सलाह देगा प्रेसिडेंट को कि आप क्या कर दो, लोकसभा को भंग कर दो। तो ये आर्टिकल 75 की पावर होती है। और दूसरा भी तरीका है, अगर प्रेसिडेंट को ये लगता है कि जो गवर्नमेंट है उसके पास कोई फिजिबल बोल सकते हैं कि कोई भी, यानी कि बोल सकते हैं उसमें बहुमत नहीं उसके पास, तब भी क्या हो सकती है आपकी लोकसभा भंग हो सकती है। लिखा हुआ ना, it can also be dissolve if the president feels that no feasible government can be formed after the resignation और the fall of the regime. अच्छा, बात करें तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ जो है वो 552 की है, ठीक है ना, जिसमें 530 आपके मेंबर्स जो आते हैं वो स्टेट से आते हैं, 20 आपके यूनियन टेरिटरी से आते हैं और दो आपके नॉमिनेटेड होते हैं एंग्लो इंडियंस कम्युनिटी से। पर अब इसे एबोलिश कर दिया गया है, एबोलिश मतलब ये है नहीं एंग्लो इंडियंस वाला, ठीक है ना। अभी हाल फिलहाल की बात है, 104th अमेंडमेंट था जो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2019, इसके उस बोल सकते हैं इस जो आपका एक्ट है इसकी, इसके कारण आपका जो एंग्लो इंडियन, जो आपका आंग्ल भारतीय जो समुदाय होता है, उसकी दो सीटें आपकी एबोलिश कर दी गई हैं, ठीक है ना। अच्छा, प्रेजेंट में अगर बात करें लोकसभा में प्रेजेंट टाइम पे आपकी 545 सीट्स हैं टोटल, ठीक है ना, जिसमें 530 आपकी स्टेट्स आती हैं, 13 आपकी यूनियन टेरिटरीज से आती हैं। While the president of India nominate the two members of the represent the Anglo Indian community, पर अब हटा दिया गया है। हिंदी में भी यही लिखा हुआ है, आप पढ़ लेना। अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं तो लिखा हुआ था मैक्सिमम, ये लोकसभा के बारे में मैंने विकीपीडिया से डाला है, क्योंकि यहाँ पे एक एक्ट आता है वन हंड्रेड फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन, आपने ये भी याद करना है कि the maximum membership of the house allocated to constitution of India in the 552, initially in the 1950 it was the 500। याद है ना, 1950 में 500 थे और आज की डेट में आप, आपके कितने 552 है, और इसे फिर से रिवाइज किया जाएगा 2026 में, बढ़ा दी जाएंगी। आपने देखा होगा सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट चल रहा है, central Vista. Central Vista project क्या है कि आपका जो अभी पार्लियामेंट है ना, उसकी जगह, उस बिल्डिंग की जगह नई बिल्डिंग बनाई जाएगी जिसमें आपका लगभग लगभग 700 के आसपास आपकी लोकसभा सीटें वहाँ पर होंगी। अभी जो मौजूदा है वो लगभग 550 है, तो 552 तो रख ही नहीं सकते किसी भी हालत में। पर अभी जो सीट्स है वो कितनी, 545 है। एक्टिव सीट्स कितनी, 545 है। कैपेसिटी कितनी, 500 की है, जबकि मैक्सिमम सीट्स कितनी, 552 है। तो बैठा तो सकते ही नहीं है दो एक्स्ट्रा को, तो ये याद रखना। अच्छा, the house has the 543 seats which are made up to election up to 543 elected members and the maximum between the 1950 to 2020. Two additional members of the Anglo-Indian community were also nominated by the President of India, advisor of the Government of India. तो आर्टिकल 75 वही होता है, which was abolished in the January 20। देखो ये आपका जो एंग्लो इंडियन का सीट का था ना, ये एबोलिश कर दिया गया जनवरी 2020 में। 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है। कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं बिल में और एक्ट में। बिल तो कई सारे आए हैं, एक्ट आपके क्या होते हैं जो पास हो जाते हैं। एक्ट वो होता है जिसमें आपका क्या होता है, बिल होता है लोकसभा में पास हुआ, राज्यसभा में पास हुआ। पहले मैं बता देता हूँ, जो बिल आता है ना वो हमेशा ड्राफ्ट फॉर्म में आता है। कोई कमेटी बैठती है वो ड्राफ्ट फॉर्म में लेके आती है। ड्राफ्ट क्या होता है, बिल बन जाता है जो आपका पेश होता है कहाँ पे, लोकसभा में और राज्यसभा दोनों में, वहाँ से पास हो गया तो प्रेसिडेंट के पास जाता है। प्रेसिडेंट अगर उस पर साइन मार देता है तो एक्ट में बदल जाता है, ठीक है ना। तो वन हंड्रेड फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो आपका संविधान संशोधन है 2019 के तहत जनवरी 2020 को आपका आंग्ल भारतीय जो आपकी क्या थी समुदाय था, उसकी जो दो सीटें नॉमिनेट होती थी राष्ट्रपति के द्वारा, उसे हटा दिया गया है। The Lok Sabha has the seating capacity of कितनी, 550, अभी याद रखना। राज्यसभा की बात करें, राज्यसभा का दूसरा नाम है काउंसिल ऑफ स्टेट, या इसे हाउस ऑफ स्टेट्स भी बोला जाता है। इज़ द अपर हाउस, उच्च सदन है, और ये बाइकैमरल पार्लियामेंट का भाग है। बाइकैमरल मतलब दो, द्विसदनीय है, एक राज्यसभा एक आपका क्या लोकसभा। As of 2021 it has a maximum membership of 245, याद रखना। कितनी सीटें, 245 है, जिससे 233 तो आपके कैसे होते हैं बाई लेजिस्लेचर आपके स्टेट से चुने जाते हैं और यूनियन टेरिटरी से चुने जाते हैं, जबकि और ये कैसे होते हैं सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के थ्रू चुने जाते हैं। एक दिन डिस्कस कर लेंगे सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या होता है। Open ballot while the president can appoint the 12, और 12 नामित होते हैं किसको द्वारा, प्रेसिडेंट के। अभी कहाँ कहाँ से होते हैं, तो art, literature, science, social social services से यहाँ से 12 सदस्यों को आपका क्या कर सकता है, प्रेसिडेंट क्या कर सकता है, चुन सकता है।
The potential seating capacity of the Rajya Sabha is 250, 238 elected and 12 appointed according to the article 81। बताया राज्यसभा का जो आर्टिकल है वो 80 है और लोकसभा का जो आर्टिकल है वो कौन सा है, 81 है। Member seat of the staggered term lasting 6 year. आप जानते हैं कि जो आपका कार्यकाल होता है राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल वो 6 साल का होता है और हर 2 साल में क्या होते हैं आपके एक तिहाई क्या होते हैं आपके निर्वाचित होते हैं और उनकी जगह क्या होता है, सॉरी आपके क्या होते हैं रिटायर होते हैं, उनकी जगह नए आपके सदस्य आते हैं 1/3। अगले Rajya Sabha meet the continuous session and the like the, ठीक है ना। अच्छा राज्यसभा का जो क्या होता है सेशन होता है कंटिन्यूस होता है, लोकसभा क्योंकि क्या हो सकती है भंग हो सकती है, ठीक है ना, तो ये थोड़ा दिमाग में रखना। और कुछ है नहीं, चलो आगे चलते हैं। ये आपका one hundred and the fourth amendment of the constitution of India, the one hundred fourth amendment of the constitution extend the deadline for the cessation of the reservation of the seats for the member of the scheduled caste and scheduled tribes of the Lok Sabha and the state legislative. ये 10 साल के लिए फिर से बढ़ा दी गई है। पहली बार क्या हुआ था कि जो आपका रिजर्वेशन होता है ना, आपका बोल सकते हैं आरक्षण जो दिया जाता है किनको, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स को, ये 1950 से दिया जा रहा है। और पहले ये 40 साल के रिवाइज किया गया था। 40 साल मतलब हर 10-10 साल में इसे रिवाइज करना होता था। और कब तक करना था? 40 साल तक, मतलब 1990 तक। तो हर 10 साल में रिवाइज होता है कि किस तरीके की पोजीशन है आपकी, ठीक है ना, किस तरीके की आपकी पोजीशन है शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट वाले लोगों की। बात समझ में आई? तो इस तरीके से देखना था। अगर सुधार होगा जब ये बिल्कुल आपका बिल्कुल बोल सकते हैं ना इक्वल, मतलब आपका मान लीजिए कि आ, कास्ट वाइज जब भारत में सारे लोग इक्वल, जब पार्लियामेंट को लगेगा इक्वल स्टेटस आ गया सब, अब कोई भी यानी कि छुआछूत धर्मजात का भेदभाव नहीं है, तब जाके आपका क्या हो जाएगा, हट जाएगा। पर अभी जानते हैं अभी ऐसा तो कुछ है नहीं, तो हर 10 साल में क्या होता है आपका रिवाइज होता है, ठीक है ना। तो अभी जो रिवाइज हुआ है वन हंड्रेड फोर्थ जो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है उसके थ्रू हुआ है, ठीक है ना। तो 10 साल के लिए फिर से बढ़ा दिया गया, तो 2020 से लेकर 2030 के लिए आपका क्या कर दिया गया है, शेड्यूल ट्राइब्स और शेड्यूल कास्ट, मतलब आपका जो अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के लिए आपका जो आरक्षण है वो 2030 के लिए बढ़ा दिया गया है, ठीक है ना। इससे पहले जो बढ़ाया गया था वो 2010 से लेकर 2020 का बढ़ाया गया था, वो आपका नाइन्टी फिफ्थ था, ये भी याद कर लेना, वो कौन सा था, नाइन्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था, ठीक है ना। तो ये याद कर लेना। The amendment does not however extend the period of the reservation of two Lok Sabha seats reserve. मैंने बताया था एंग्लो इंडियन का उसका रिवाइज नहीं किया उन्होंने, उसको एक्सटेंड नहीं किया, बल्कि अब तो एबोलिश भी कर दिया गया, ठीक है ना। पर इनका क्या कर दिया गया, आपका रिजर्वेशन बढ़ा दिया गया। अब रिजर्वेशन क्या है, अलग अलग है। रिजर्वेशन कहाँ पर, रिजर्वेशन जैसे आपका किसमें, लोकसभा राज्यसभा सीट्स में, इसमें बढ़ा दिया गया। तो देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने लोकसभा तथा राज्य की विधानसभा में अनुसूचित जाति शेड्यूल कास्ट और अनुसूचित जनजाति शेड्यूल ट्राइब्स के लिए आरक्षण को आगामी 10 वर्षों तक बढ़ाने का निर्णय लिया है, ठीक है। कहाँ पर, लोकसभा राज्यसभा में। संविधान द्वारा एससी तथा एसटी वर्ग को संसद में मिलने वाला आरक्षण जनवरी 2020 में समाप्त हो रहा था। इस स्थिति में सरकार ने इस आरक्षण का जनवरी 2030 तक बढ़ाने का निर्णय लिया है। धातव्य है कि लोकसभा में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस ए के तहत एससी एसटी वर्ग तथा तीन सौ चौंतीस बी के तहत आंग्ल भारतीय, देखो तीन सौ चौंतीस बी आंग्ल भारतीय समुदाय के आरक्षण की अवधि बढ़ाने की व्यवस्था है।
इसके द्वारा वर्ष 1950 में एस सी एस टी तथा आंग्ल भारतीय हेतु इस व्यवस्था को वर्ष 1960 तक के लिए बढ़ाया गया था एवं प्रत्येक 10 वर्षों के अंतराल पर इसके लगातार विस्तारित किया गया। 2009 में पिचानवे संविधान संशोधन था, जिसके तहत क्या था, 2010 से लेकर आपका 2020 तक इसे बढ़ा दिया गया था आरक्षण को, और आंग्ल के लिए भी चला था, जो आपके कौन है, आंग्ल भारतीय समुदाय था, उनके लिए भी चला था दो सीट्स आपके कहाँ, लोकसभा में। और बाकी जो आपकी क्या होती है, स्टेट असेंबलीज होती हैं, जो आपकी क्या होती है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज होती है, विधानसभा होती है, वहाँ पर भी क्या होता है एक एक होता है ना, पर सब जगह नहीं, I think चौदह या पंद्रह राज्यों के आसपास वहाँ पर क्या होती है एक एक। जैसे उत्तराखंड में, उत्तराखंड में आपकी कुल मिला के सत्तर सीटें प्लस एक, जिसमें आपका एक क्या आता है आंग्ल भारतीय, वो हटा दिया गया था। हालांकि सरकार द्वारा जहां एस सी एस टी हेतु आरक्षण की अवधि बढ़ाने पर सहमति जाहिर की गई, वहीं आंग्ल भारतीय समुदाय के आरक्षण के विस्तार पर अभी कोई निर्णय नहीं लिया, पर एबोलिश कर दिया गया। ये थोड़ा पुरानी न्यूज़ है। इस निर्णय को लागू करने के लिए सरकार द्वारा संसद में संविधान संशोधन विधेयक प्रस्तुत किया जाएगा, जिसके बाद यह नियम संसद तथा प्रत्येक राज्य विधानसभाओं में लागू हो जाएगा। आगे लिखा हुआ है संविधान के अनुच्छेद 330, याद रखना है 334 में मैंने बोला था ए और बी, तो 330 में लोकसभा में अनुसूचित जाति तथा जनजाति के लिए क्या आपका आ, आपका क्या है जनसंख्या के आधार पर क्या प्रतिनिधित्व रिजर्वेशन दिया गया, ठीक है ना। 331 में आता है आपका आंग्ल भारतीय, अब इसे याद करने की जरूरत नहीं। 332 में आपका एस सी और एस टी के लिए आता है, और 333 में आपका आंग्ल भारतीय के लिए आता है। कहाँ पर आता है, ये आता है आपका विधानसभाओं में। तो 330, 31, 32, 33, तो 330, 31 आप याद कर लेना किससे, लोकसभा में, और 332, 333 आपका विधानसभाओं में। आगे लिखा हालांकि लोकसभा राज्यसभा की विधानसभा में एस सी एस टी वर्ग के लिए सीटें आरक्षित की गई, लेकिन उनका चुनाव निर्वाचन क्षेत्र के सभी मतदाताओं द्वारा किया जाता है। याद रखना सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं है, सभी क्या करते हैं चुनाव में भाग लेते हैं। एस सी एस टी वर्ग के प्रतिनिधियों को सामान्य निर्वाचन क्षेत्र से भी चुनाव लड़ने का अधिकार होता है। लोकसभा तथा राज्यसभा की विधानसभाओं में नामित आंग्ल भारतीय सदस्यों को अन्य सदस्यों की भांति मत देने का अधिकार होता है, लेकिन ये राष्ट्रपति चुनाव में मत नहीं दे सकते, क्योंकि क्या होता है नामित होते हैं ना, राष्ट्रपति के चुनाव में नामित जो सदस्य होते हैं, जैसे राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग नहीं लेता, तो लोकसभा से, अब तो ये तो है ना, लोकसभा में जो दो आंग्ल भारतीय जो होते हैं एंग्लो इंडियंस होते हैं वो नहीं भाग लेते, और राज्यसभा से जो आपके नॉमिनेट होते हैं बारह सदस्य वो भाग नहीं लेते। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what is not included uh, in the objective of the Panchayati Raj institution by the 73rd Constitution Amendment 1992? तो डिसेंट्रलाइजेशन डिसीजन, ये तो बिल्कुल था, विकेंद्रीकरण करना था किसका, uh, शक्तियों का, तो ये बिल्कुल था, और ये गांधीयन थ्योरी पे बेस्ड है। महात्मा गांधी चाहते थे कि जो पावर है, पॉलिटिकल पावर है, वो कहाँ तक जाए, उसका विकेंद्रीकरण हो, ठीक है ना। अच्छा, ensuring the participation of the people in the governance, बिल्कुल सही है, लोगों तक क्या पहुंचे, गवर्नेंस की पावर पहुंचे, उनका पार्टिसिपेशन बढ़ना चाहिए। Development of the Dalit and the backward classes, बिल्कुल सही है, ये भी तीसरा, तो आंसर बन जाएगा none of the above.
अगर मैं हिंदी में पढ़ूँ तो लिखा हुआ है तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे द्वारा पंचायती राज राज्य पंचायती राज संस्थाओं के उद्देश्य में क्या शामिल नहीं है, तो निर्णय को विकेंद्रीकरण विकेंद्रित करना, शासन में जनता की भागीदारी सुनिश्चित करना, दलित और पिछड़े वर्गों का विकास, क्योंकि उनके लिए भी आरक्षित होती है आपकी सीटें, ठीक है ना। तो देखो लिखा हुआ है कि the seventy third amendment nineteen ninety two, एक सेवेंटी फोर्थ भी आता था आपका, कौन सा पार्ट नाइन में आता है। The constitution title the panchayat covering provision of the article two forty. वैसे सबसे पहले जो जिक्र मिलता है पंचायती राज का वो मिलता है आपका आर्टिकल फोर्टी में, जो डीपीएसपी है। उसके बाद आपका इंट्रोड्यूस हो गया था आपका पार्ट नाइन में आर्टिकल 243 टू 243 ओ में, और ये जोड़ा गया था आपका ग्यारहवीं जो आपकी अनुसूची इलेवन जो आपकी क्या है शेड्यूल है उसमें जोड़ा गया था। बारहवीं में आपके म्यूनसिपैलिटीज को जोड़ दिया गया था, जो आपका सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट था, और इसको उनतीस विषय में पावर दी गई थी। कितने विषय में पावर दी गई थी? उनतीस। सेवेंटी फोर्थ में क्या था आपका म्यूनसिपैलिटी था नाइनटीन नाइनटी टू, और कौन सी अनुसूची थी? बारहवीं अनुसूची थी। और कितने सब्जेक्ट में पावर थी, कितने सब्जेक्ट में पावर थी, तो वो थी सत्रह। तो ये भी याद कर लेना। किन के पास? म्यूनसिपैलिटीज़ के बारे में, म्यूनसिपालिटीज़ के पा, पा, आ, बोल सकते हैं उनके पास। सैलेंट फीचर्स देखें तो ग्राम सभा आती है, three tiers of the Panchayat Raj जो बलवंत राय मेहता ने दी थी 1958 के आसपास। रिजर्वेशन इन द पंचायत, जो महिलाओं को देखो, महिलाओं को कितना रिजर्वेशन 33% है, या वन थर्ड मैं बोल दूंगा, वन थर्ड या 33% आपका क्या है, 33.33% आपका रिजर्वेशन किन के लिए कर रखा है? वुमेन्स के लिए, ठीक है ना। अच्छा नेक्स्ट लिखा है duration of the panchayat, disqualification of members, finance commission आता है, power of the function eleven schedule, audit of the accounts, election आता है, application of the union territories, exempted area in the states, आप हिंदी में पढ़ सकते हैं। अच्छा देखो अब कौन कौन सी थी, वैसे तो मैंने जितने भी एक बार आर्टिकल सारे आपको दिखा रखे, पढ़ा भी रखे, उसकी पीडीएफ आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि मैंने शेयर कर दी थी, तो उसको मैं दोबारा नहीं लेके आया कि आर्टिकल्स बताता फिरूँ कि आपका जी टू फोर्टी थ्री ओ तक आपका ये जेड जी तक आपके म्यूनसिपैलिटीज़ है, उससे आगे आके आपके क्या चलता है, उससे आगे आपकी आ, बोल सकते हैं सोसाइटीज़ वगैरह आती हैं, तो वो मैं भेज चुका हूँ, वो आप एक बार पढ़ लेना। अच्छा बात करते हैं इस बार किसकी, क्योंकि यहाँ पे बात हुई है आपका थ्री टायर फॉर्मूले की। तो ये दिया था 1957 में आपका बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में क्या हुई थी, कमेटी बनी थी, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल ने बनाई थी। तो क्या हुआ था कि उसमें क्या था, team observe that the major reason for the failure of the CDP, central develop development programme जो था वो लेक ऑफ पीपल पार्टिसिपेशन था भाई, कि नीचे तक डिसेंट्रलाइजेशन नहीं हो रहा था पावर का, जनता का क्या नहीं था, बोल रहे हैं कि पार्टिसिपेशन नहीं था किस चीज़ में, डेवलपमेंट में, इसलिए आपका इंट्रोड्यूस किया गया था किसको, पंचायती राज को। The committee suggested three tier PRI, Panchayat Raj institute बोलते हैं, ठीक है ना, पीआरआई को। तो ग्राम पंचायत था पहली जो विलेज लेवल पे थी, पंचायत समिति थी जो आपकी ब्लॉक लेवल पे आती है, जिला परिषद आती है आपकी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तो ये आप याद कर लेना। सबसे पहले जो देखा गया था वो डिसेंट्रलाइजेशन, मतलब आपका जो पंचायत राज इंस्टीट्यूट, तो ये सबसे पहले चलाया गया था राजस्थान के आपके आ, कौन सा था, राजस्थान में चला गया था अक्टूबर टू नाइनटीन फिफ्टी नाइन को, गांधी जी के जन्म दिवस पे। डिस्ट्रिक्ट कौन सा था यार, वो डिस्ट्रिक्ट था नल्लौर, नहीं अब दिमाग में हट गया यार, चलो मैं लिख दूंगा कमेंट बॉक्स में, मैं डाल दूंगा। एक डिस्ट्रिक्ट था राजस्थान का जहाँ पर सबसे पहले पंचायती राज आपका, या फिर बोल सकते हैं डिसेंट्रलाइजेशन इंट्रोड्यूस हुई थी, पंचायत राज इंस्टीट्यूट, ठीक है ना। अच्छा, अगर बात करें पहला फुली फ्लेज्ड आपका कौन था, स्टेट कौन सा था, तो वो आंध्र प्रदेश था जिसने अडॉप्ट किया था उसे 1959 में, ठीक है ना। उसके बाद कई सारे देखने मिले, जैसे आपका असम, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और पंजाब में। अच्छा, उसके बाद उन्हीं के बेटे आते हैं, बलवंत राय मेहता के बेटे थे अशोक मेहता, कमेटी 1977 में 20 साल बाद आपकी इंट्रोड्यूस होती है। और उन्होंने, इनके पिताजी ने तो थ्री टायर दी थी, इन्होंने टू टायर दी है, द्विस्तरीय दी है। उसमें पहला था आपका Panchayat Raj institution structure constitute the Zila Parishad और दूसरा था Mandal Panchayat. In order to use the planning expertise and to secure the administrative support, the district was suggested as the first point of the decentralization below the state level. Based on its recommendations, some of the state like the Karnataka incorporate them effectively. अच्छा, लिखा था subsequent year in the order to revive and give the new lease of the life to the panchayat, the government of India had appointed various committees. कई सारी बनी थी, यही दोनों इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखो कौन कौन सी बनी थी। हनुमंता राव कमेटी 1983 की, जीवी के राव कमेटी थी 1985 की, ये, ये भी इंपॉर्टेंट है जीवी के राव कमेटी। एल एल एम सिंह भी कमेटी भी 1986 की इंपॉर्टेंट है। सरकारी कमीशन आपका सेंटर स्टेट रिलेशन से रिलेटेड था, 1988 में बना था और 1990 में इसने अपनी रिपोर्ट क्या कर दी थी, सबमिट कर दी थी। पी के थुंगन कमेटी थी 1989 की और हरलाल सिंह खरा कमेटी थी 1990 की। जीवी के राव कमेटी जो थी उसने रिकमेंडेशन दी थी district as the basic unit of the planning and also holding the regular election, कि जो आपका क्या होगा बेसिक यूनिट होगा प्लान का, प्लान कौन करेगा, डिस्ट्रिक्ट करेगा और आपके रेगुलर बेस पे इलेक्शन होंगे। याद रखना कि पंचायत पंचायती राज में जो क्या होता है या प्रधान जो भी चुनाव होते हैं म्यूनसिपैलिटी के या पंचायत राज के जो चुनाव होते हैं उसमें मिनिमम एज क्राइटेरिया क्या है उठने के लिए उम्मीदवार के लिए, तो वो है आपका कितना साल, 21 साल। 21 साल का अगर आप 21 साल कंप्लीट कर चुके हैं तो आप पंचायत राज चुनाव में उठ सकते हैं, म्यूनसिपैलिटी चुनाव में उठ सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट लिखा हुआ है एल एम सिंह भी कमेटी थी, उसने किया था प्रोवाइड मोर फाइनेंशियल रिसोर्सेज देने चाहिए और constitutional status to the panchayat, कि उसे क्या देना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देना चाहिए। ये कब की बात है आपका, देखो कब की बात है, 1986 में। और मिला भी आपका क्या था, आ, जो आपका सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था एक्ट था, उसके तहत इन्हें पावर मिल गई थी 1992 का मिल गई थी ना, क्योंकि आर्टिकल के थ्रू कॉन्स्टिट्यूशनल पावर मिल गई थी 243 ए टू ओ। अच्छा था amendment phase begin in the sixty fourth amendment bill आया था। अब ये देखो ये बिल है 1989 में राजीव गांधी के टाइम पे हुआ था, पर उस समय पास नहीं हो पाया इससे रिलेटेड। राज्यसभा में से क्या हो गया था, आ, बोल सकते हैं मेजोरिटी नहीं मिल पाई। उसके बाद सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट बिल है, देखो ये इंट्रोड्यूस होता है, ये भी आपका क्या होता है डिस्कस नहीं हो पाता। उसके बाद क्या होता है कि जब पीवी नरसिम्हा राव की सरकार आती है, पीवी नरसिम्हा राव के टाइम पे आपके एलपीजी रिफॉर्म्स भी आए थे आपके, ठीक है ना, 1991 में।
तो लिखा हुआ है कि Rao the comprehensive amendment was introduced in the form of the seventy second amendment bill in the September 1991। 73rd and 74 constitutional amendment were passed by the parliament in the December 1992। Uh, through this amendment local self governance was introduced in the rural and urban area. So इसे लोकल सेल्फ गवर्नेंस भी बोलते हैं। The act came, uh, came into force as a constitution. 73rd amendment जो था 1992 का, वो फोर्स, फोर्स हो गया था, मतलब इन्फोर्स हो गया था, लागू हो गया था अप्रैल 24 1993 को। याद रखना अप्रैल 24 को क्या मनाया जाता है, पंचायती राज दिवस मनाया जाता है 24 अप्रैल को। और जो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट था 1992 का, वो जून फर्स्ट 1993 को। तो दोनों तारीखें याद रखना, आपका 24 अप्रैल और 1 जून। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, one of the essential condition of the perfect competition is. Perfect competition के लिए जरूरी है कि आपका सेम प्राइस हो, सेम थिंग्स के लिए और वन टाइम पे वो मिल जाए, ठीक है ना। प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन नहीं देखने को मिल, मिलता, multiplicity of the prices for the identical product of one time, many seller और फ्यू बायर्स नहीं, मैनी सेलर मैनी बायर्स होते हैं। किस कंडीशन में? आपका परफेक्ट कंपटीशन में। ये बहुत ज़रूरी होता है, सरकार यही चाहती है कि परफेक्ट कंपटीशन बना रहे, ठीक है ना। तो जो मैंने एक ही समय में समान चीज़ों के लिए समान मूल्य, अभी समझ में आ जाएगा आपको पूरा, देखो मैं बताता हूँ। परफेक्ट कंपटीशन क्या होता है मार्केट में, कि आपने देखा होगा कि जब आप सब्जी वगैरह लेना जाते हैं तो अगर कई सारे सब्जी के ठेले हैं तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे रेट का चलता है कि बोल देगा कि एक किलो आलू आपका बीस रुपये, कोई बीस बोलेगा, पंद्रह बोलेगा, तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो कंपटीशन ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है ना। तो ज़्यादा क्या होता है, आपके बेचने वाले होते हैं और ख़रीदने वाले भी क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। ऐसे नहीं कि ज़्यादा बेचने वाले और ख़रीदने वाले कम होते हैं, वो मार्केट चलेगा ही नहीं। तो परफेक्ट कंपटीशन जो होता है is the situation of the market where the all the element of the monopoly are absent. Monopoly वहाँ पर नहीं होती। मोनोपोली मतलब एक एकाधिकार नहीं होता, ठीक है ना। एकाधिकार सबसे खतरनाक होता है। मान लीजिए कल के दिन जैसे आपका टेलीकॉम ऑपरेटर की बात करूँ, एयरटेल है अभी, आपका वी आई, वोडाफोन और आइडिया एक साथ आ गए, और आपका जियो है। मान लो कि कल के दिन क्या होता है कि किसी भी तरीके से अब सरकार का काम होगा इन इनको बचाना, वैसे ये आ जाता है ओलिगोपोली में, पर शुरुआत में काम होता है बचाना, बजाय किसके मोनोपोली। अगर मान लीजिए एयरटेल बंद हो जाता है या वोडाफोन आइडिया बंद हो जाता है, तो जरूर थोड़ी कि जियो अपने हिसाब से वो तो क्या करेगा, अपने हिसाब से रेट चलाएगा, क्योंकि आपके पास फिर ऑप्शन नहीं होगा, आपको वहीं से खरीदना होगा। ये होती है मोनोपोली। तो मैं बताता is this type of the market price of the common commodity is beyond the control of the individual buyers and the seller. ये कंट्रोल भी नहीं होती आपकी, चाहे वो बायर हो चाहे सेलर हो। देखा, there are the many feature of the perfect competition. Number of the buyers and seller are the very large. Buyers भी बहुत ज़्यादा होते हैं, बेचने वाले और सॉरी खरीदने वाले भी ज़्यादा होते हैं और बेचने वाले भी ज़्यादा होते हैं। And they compete with each other, और वो एक दूसरे से क्या करते हैं, कम्पीट करते हैं। Buyers and the seller do not control the price of the commodity. ये प्राइस को कंट्रोल नहीं कर सकते, प्राइस को कंट्रोल नहीं कर सकते किसी भी कमोडिटी के। कमोडिटी मतलब ऐसा नहीं है कि अगर कोई चीज़ दस रुपये की तो उसे पंद्रह रुपये में नहीं बेच सकते, ठीक है ना। अच्छा लेकिन due to the large number of the influences the commodity sold और about the homogeneous nature. Homogeneous मतलब एक समान आपका क्या देखने को मिलता है, uh, एक समान आपके रेट देखने को मिलते हैं। ऐसे नहीं कि इसके यहाँ पे दस है उसकी जगह पंद्रह है, तो पंद्रह वाला पंद्रह वाले के यहाँ तो कोई लेने नहीं जाएगा। तो जो रेट देखने को मिलते हैं लगभग सभी जगह क्या देखने को मिलते हैं, सेम देखने को मिलते हैं।
Which means that the good produced by the different firms are identical in nature and the perfect substitute for the one another. Firms in the industry can enter and exit freely. आपकी कोई भी क्या होती है फर्म जो होती है, ऐसे नहीं कि यहाँ पर क्या हो जाए कि मान लो कि परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है कि मान लो सब्जी के दस ठेले, तो ऐसा नहीं कि ग्यारहवें को बैठने देंगे, ग्यारहवां भी आएगा बारहवां भी आएगा, इस तरीके से होता है, ठीक है ना। जो मोनोपोली ओलिगोपोली में देखने नहीं मिलता। ओलिगोपोली होती है कि भाई पाँच सात ही बंदे वही क्या कर रहे हैं, काम को देख रहे हैं और उन्होंने क्या मचा रहे कि भसड़ मचा रखी वहाँ पे, ठीक है ना, अपने हिसाब से लूट रहे हैं। कई जगह होता है, जैसे आप चले जाइए तो ऑटो इंडस्ट्री होती है, जैसे ऑटो वगैरह ले रहे हैं तो चार पांच लोग क्या कर देते हैं, अपना रेट कम नहीं करते, तो ओलिगोपोली होती है वो। और किसी छठवें को या सातवें को ऑटो वाले को वहाँ पे आने नहीं देते। हमारे साथ हुआ था जब हम दिल्ली गए थे तो छः सात ने बिल्कुल रेट बिल्कुल हाई फाई बताए थे, सब एक जैसे रेट बता रहे थे। तब आगे जाके एक अलग ऑटो वाला मिला था, उसने रेट कम बताए थे, तो वो क्या कर रहे थे वहाँ पे ओलिगोपोली को प्रमोट कर रहे थे। In the condition of the perfect competition buyer and the seller have the perfect knowledge. देखो दोनों क्या होता है, परफेक्ट नॉलेज है। So if the seller tries to raise the price, अगर क्या करता है बेचने वाला राइज करता है प्राइस को, ही लॉसेस द कस्टमर, वो अपने कस्टमर क्या कर देगा, खो देगा। तो यहाँ पे यही चीज़ें लिखी हुई। अब मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, देखो मार्केट स्ट्रक्चर लगभग छः सात तरीके के देखने मिलता है। परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, हंड्रेड्स ऑफ द फर्म्स होती है, कई सारी फर्म्स होती हैं। Freedom of entry and exit, कोई भी आ सकता है कोई भी जा सकता है। होमोजेनियस गुड्स होते हैं, एक जैसे गुड्स होते हैं, परफेक्ट इन्फॉर्मेशन होती है सभी को, नॉर्मल प्रॉफिट अर्न होता है, ठीक है ना, फर्म्स के द्वारा। मोनोपोली होती है, मोनोपोली तब बोली जाती है, एकाधिकार तब बोला जाता है जब एक फर्म का पूरे मार्केट शेयर में पच्चीस परसेंट से ऊपर, पच-, कम से कम पच्चीस परसेंट क्या हो मार्केट शेयर हो। मान लीजिए ऑल, आपका क्या हो मोनोपोली ये बोला जाएगा, मान लीजिए सौ चीज़ें हैं या सौ सामान है, उसमें से पच्चीस सामान एक ही कंपनी से आ रहे हैं, ठीक है ना, तो वो मोनोपोली में आ जाएगा, मतलब एकाधिकार है। तो इसमें क्या होता है, बैरियर्स टू एंट्री, मतलब कोई क्या नहीं कर सकता, एंट्री नहीं कर सकता, कोई दूसरी फर्म एंट्री नहीं कर सकती। Higher price than the competitive market, market price से ऊपर होता है आपका प्राइस, ठीक है ना। और इकोनॉमीज ऑफ द स्केल, और किस हिसाब से कमाया जाता है, आपका स्केल जो होता है वो बढ़ता चला जाता है। तो ये किसके लिए ख़राब है, ये कस्टमर के लिए ख़राब है, ठीक है ना। उस सेलर के लिए तो बहुत अच्छा है, वो तो आपका क्या है मन मर्जी के रेट लगाएगा। अच्छा नेक्स्ट आता है ओलिगोपोली। ओलिगोपोली होती है कुछ समूह में जब कमाया जाता है, तो five firms concentration ratio fifty percent से ऊपर होता है। जब कम से कम पाँच फर्म्स हो और उनका जो मार्केट पे कब्जा हो वो पचास परसेंट से ऊपर हो, तो इसमें क्या few large firms dominate the market, कुछ लोग इसे डोमिनेट करते हैं। Interdependence of the firms and some barriers to entry, और बैरियर्स होती क्या होते हैं, सम बैरियर्स होते हैं, मतलब कोई अंदर नहीं आ सकता, कोई अपना बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकता वहाँ पर। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन जो होता है ये एक्चुअल में मोनोपोली का एक बोल सकते हैं लो ग्रेड वर्जन है। यहाँ पे क्या होता है कि आपका क्या होता है, several firms with the brand loyalty के साथ उतरते हैं, मतलब अलग अलग, जैसे मैं बोल दूंगा जैसा आपका क्या आ जाएगा, जैसे आ, बोल सकते हैं शाओमी ने अपना अलग खोल दिया, माइक्रोमैक्स ने अलग खोल दिया, इस तरीके से कुछ आते हैं। तो ब्रांड लॉयल्टी के साथ उतरते हैं, अपने सामान बेचते हैं। अब मान लो कि मैं कस्टमर हूँ किसका, आपका शाओमी का, अब मेरे पास फ़ोन है तो मैं पार्ट लगाने माइक्रोमैक्स के पास थोड़ी जाऊँगा, मुझे तो जाना पड़ेगा किसके पास, आपका शाओमी के पास, ठीक है ना, रेडमी के पास ही जाना पड़ेगा। और एक ही दुकान है तो वहीं पे कराना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या low barriers to entry, firms producer differentiated products, less profit than the monopoly, come profit होता है मोनोपोली से, पर होता है। अच्छा, फिर आता है कंस्टेंट कॉन्स्टेंटेबल मार्केट आती है, number of firms not important, firm से कोई फर्क नहीं पड़ता, freedom of entry and exit होता है, ठीक है ना, और लो संक कॉस्ट होती है। फिर आता है कॉलिसिव ओलिगोपॉली आती है, फ्यू फर्म्स फिक्स प्राइस होती है, अ फ्यू फर्म्स, देखो a few firms fix price and deter entry होती है, high profit like the monopoly इसमें देखने को मिलता है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, consider the following statement regarding the inflation target. तो लिखा हुआ है it is a strategy used by the central government to stabilise the economy. नहीं, ये होता आपका इन्फ्लेशन जो आता है ना मॉनेटरी पॉलिसी का पार्ट है, मैंने पहले बताया था मॉनेटरी पॉलिसी का पार्ट है। उर्जित आर पटेल 2014, उर्जित आर पटेल यही थे जिन्होंने यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी का आइडिया दिया था, इन्होंने हेड की थी 2014 में कमेटी को, और 2016 से आपकी क्या हुआ मॉनेटरी पॉलिसी लागू हो गई थी। बाई मंथली होती है, मैंने बताया था कैसे होती है, बाई मंथली, हर दो महीने में ये आपकी क्या होती है, रिव्यू होती है, ठीक है ना। तो ये ये किसका होता है, आपका आरबीआई का होता है, ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट का। यहाँ पे इन्फ्लेशन का यहाँ पे रखना आरबीआई, और किसके थ्रू करता है आपका मॉनेटरी। सेंट्रल गवर्नमेंट जो होता है वो आपका फाइनेंस आती है, फाइनेंस मिनिस्ट्री आती है, और उसके पास जो होता है वो तो आपका फिस्कल पॉलिसी होती है, वो जीडीपी से रिलेटेड होती है आपकी, और ये ट्राई मंथली होती है, हर तीन महीने में रिपोर्ट देती है अपनी। अच्छा, दूसरा the benchmark use for the targeting the inflation is the India is based on the consumer price index, CPI, मैंने कई बार बताया। और इसके बारे में आज अगर आपने अपने मेरी क्लास नहीं पढ़ी है ऑफलाइन तो आप आज देख लेना, ठीक है ना, कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या होता है और आपका होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या होता है। तो यहाँ पे जो आंसर बनेगा वो सेकंड वाला बनेगा। हिंदी में भी यही लिखा, आप पढ़ लेना। तो देख लेते हैं, देखो क्या लिखा हुआ है कि inflation targeting is the monetary tools, कैसे होती है, monetary tools used by the central bank not the central government to stabilise the economy, doing the RBI aims to bring more predictability and transparency in the deciding the monetary policy, ensuring the price stability in the control inflation. अभी समझा दूंगा मैं, जहाँ पे मुझे गैप दिखेगा वहाँ पे समझा दूंगा। तो पहला यहाँ पे सही नहीं होता, ठीक है ना। और किसका यूज़ किया जाता है, किसका तो मैंने बता दिया आपका, किसका, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का आपका यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। अभी मैं बता दूंगा इसके बारे में, आगे पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो देखो अगर मॉनेटरी पॉलिसी की बात करें तो वहाँ पे किन किन चीज़ों की बात होती है भाई, तो रेपो रेट की बात होती है। रेपो रेट कितना परसेंट है अभी आपका, फोर परसेंट पे। रिवर्स रेपो रेट कितने पे, reverse repo rate, reverse रेपो रेट ये कितने पे, तो ये 3.35% पे अभी आपका 3.35% पे। अगर मैं बोलूँगा भाई आपका M S F R marginal standing facility rate कितने पे, तो वो 4.25% पे। उसी तरीके से मैं बोलूँगा बैंक रेट कितने पे, तो ये लिख लेना अगर आपने लिखा, ये पेपरों में पूछा जा सकता है। बैंक रेट भी 4.25% पे। अगर मैं बोलूँगा भाई आपका जो क्या है एस एल आर है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो है, तो ये 18% पे अभी। और अगर मैं बोलूँगा सी आर आर कितने पे, तो ये आपका 3% पे। ये सब के बारे में मैंने बता रखा है, किसी वीडियो में बता रखा है। तो रेपो रेट ये होता है, वो रेट होता है जिस पर क्या करती है आरबीआई, जो आरबीआई आपका किसी कमर्शियल बैंक को क्या देती है, लोन देती है, किसी कमर्शियल बैंक को क्या देती है, लोन देती है। 4%, मान लो 100 रुपये दिए तो बैंक का काम होगा 104 रुपये वापस करे। रिवर्स रेपो रेट होता है उल्टा, जब क्या करती है कोई आपकी कमर्शियल बैंक आरबीआई को लोन देती है। अब इन्फ्लेशन इसके द्वारा कैसे निकाला जाता है, देखो मैं बताता हूँ। <clears throat> अगर मान लो रेपो रेट की बात हो रही है, रेपो रेट की बात हो रही है 4% पे, अगर मान लो 4% है तो जैसे आरबीआई है तो आरबीआई ने पैसा किसको देना, आपका बैंक को देना है, और बैंक ने वापस कितना करना है आपने, तो 100 रुपये दिया, मान लो कितना रुपये दिया, 100 रुपये, होगी जगह कहीं पे, यहाँ पर कर लेता हूँ, यहाँ पर देख लीजिए, आरबीआई ने पैसा दिया किसको, किसी बैंक को, मैं मान लेता हूँ स्टेट बैंक को दिया। रेपो रेट क्या सेट था, रेपो रेट आपका सेट था 4%, ठीक है ना, 4% पे दिया, तो मान लो कितने रुपए दिया, 100 रुपये, तो वापस कितने करने, 104। अब जो मुद्रास्फीति है, जो आपका क्या होता है इन्फ्लेशन, उसका किस तरीके से देखा जाता है। अब देखो अगर रेपो रेट को मैं 3% कर दूं तो अब पैसा कितना देना पड़ेगा, 104 की जगह 103 रुपये देना पड़ेगा, 103 रुपये देना पड़ेगा, क्योंकि आप जानते हैं तो अरबों और अरबों में होता है सौदा, तो ये तो केवल 100 रुपये का मैं दे रहा हूँ उदाहरण। अरबों में जब सौदा होता है तो अरबों में निकलता है आपका 1%, तो करोड़ों में तो निकल ही जाता है। तो अगर मान लो कि 104 की जगह 103% देना है तो बैंक के पास एक्स्ट्रा कितना रुपये, 1 रुपये है ना। तो अगर रेपो रेट कम होता है तो बैंक क्या करेगा, इंटरेस्ट रेट भी कम कर देगा। किसके लिए, कस्टमर्स के लिए। कस्टमर्स के लिए क्या कर देगा, आपका जो इंटरेस्ट रेट है उसे भी कम कर देगा। अब मुझे बताओ कि इंटरेस्ट रेट मान लो कि 8% है, ठीक है ना, वहीं दूसरी तरफ अगर रेपो रेट कितना कर दिया जाता है, 4 की जगह 5% कर दिया जाता है, अब बैंक को कितना देना पड़ेगा, 105 रुपये देना पड़ेगा। अब खुद 105 रुपये ज़्यादा देना पड़ रहा है तो इंटरेस्ट रेट भी वो क्या कर देगा, बढ़ा देगा। मान लीजिए इंटरेस्ट रेट बढ़ा के उसने 12% कर दिया। अब मुझे आप बताओ कि कस्टमर कहाँ पर इन्वेस्ट, कहाँ मतलब लोन कहाँ से लेगा, जब 8% होगा ना कि 12% होगा, इन दोनों में से किस में लेना पसंद करेगा, 8% में ब्याज लेना पसंद करेगा। और जब पसंद करेगा ब्याज लेना तो उसके पास पैसे आएंगे, उसके पास क्या आ जाएगा, मनी आ जाएगा। पैसा आ जाएगा तो वो खर्चा ज़्यादा करेगा, क्या करेगा, इन्वेस्ट ज़्यादा करेगा, इन्वेस्ट इंक्रीज हो जाता है। इन्वेस्ट इंक्रीज हो जाता है तो जब सभी लोगों के पास पैसा होगा तो क्या हो जाती है आपकी, एक चीज़ को खरीदने के लिए सभी के पास पैसा है तो आपकी महंगाई बढ़ जाती है। अब समझ में आई बात?
समझ में आ गई होगी कि मान लीजिए अगर एक फ़ोन है, मान लीजिए एप्पल का एक फ़ोन है, इसे खरीदने वाले कितने हैं, पाँच लोग हैं, तो यार ये एप्पल का फ़ोन का रेट महंगा नहीं हो जाएगा? हो जाएगा ना, क्योंकि पाँच खरीदने वाले हैं। बात समझ में आई? तो सभी के पास पैसा है, तो इन्फ्लेशन रेट क्या हो जाता है, हाई हो जाता है आपका। तो मतलब क्या समझ में आया कि अगर क्या आ जाता है आपका रेपो रेट कम होता है, याद रखना जब रेपो रेट कम होता है, वैसे इन्फ्लेशन का रेपो रेट से नहीं होता, मैं यहाँ पे बैंक रेट लिख देता हूँ यार, बैंक रेट होता है, ठीक है ना, रेपो रेट तो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, आपका बैंक रेट होता है। तो बैंक रेट जब क्या होता है आपका डिक्रीज होता है, तो सिंपल सी बात है डिक्रीज होगा तो आपका बैंक को भी क्या करना पड़ेगा, कम रेट देना पड़ेगा, कम रेट देना पड़ेगा तो इंटरेस्ट रेट भी कम रहेगा, इंटरेस्ट रेट भी कम रहेगा तो लोगों के पास ज़्यादा पैसा होगा, ज़्यादा पैसा होगा तो महंगाई बढ़ जाएगी, ठीक है ना, समझ में आ गई। अच्छा दूसरी बात है, अगर बैंक रेट इंक्रीज हो जाता है, बैंक रेट इंक्रीज हो जाता है तो बैंक को भी क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा तो इंटरेस्ट रेट भी क्या होगा, हाई होगा। अब लोग पैसा कम लेंगे, लोग पैसा क्या करेंगे, कम लेंगे, कम लेंगे तो इन्वेस्टमेंट भी कैसी होगी, कम होगी, मार्केट में जो पैसे का फ्लो होगा वो भी कम हो जाएगा, कम हो जाएगा तो इस फ़ोन को खरीदने वाले, मान लो दो फ़ोन थे, दो फ़ोन को पहले खरीदने वाले पांच थे, अब दो फ़ोन को खरीदने वाला केवल एक है, तो मतलब एक फ़ोन ने बिकना, एक फ़ोन ने नहीं बिकना, तो अब इसके पास चॉइस आ जाएगी और क्या हो सकता है, रेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो क्या होता है कि जब आपका क्या होता है, आ, बैंक रेट बढ़ता है ना, तो इन्फ्लेशन आपका घट जाता है। अपोजिट रिलेशन है, मैंने पहले भी समझा रखा है इसे। चलो नेक्स्ट चलते हैं, मैं यहाँ से पढ़ना स्टार्ट कर देता हूँ। कहाँ से, तो ये देख लीजिए यहाँ से। लेवल ऑफ इन्फ्लेशन जो होता है, जैसे बोलते हैं मुद्रास्फीति, तो पहले जो होता है उसे बोलते हैं डिफ्लेशन, जिसे बोलते हैं अवस्फीति। और डिफ्लेशन और डिसइन्फ्लेशन में क्या अंतर है, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। डिफ्लेशन वो चीज़ है जब इन्फ्लेशन क्या आ जाता है, नेगेटिव में आ जाता है। किस में आ जाता है, नेगेटिव में। अगर ये नेगेटिव में आ गया ना, जीरो परसेंट से नीचे आ गया, तो उसे डिफ्लेशन बोलते हैं। और डिसइन्फ्लेशन होता है जब क्या होता है, डिक्रीज होता है। इन्फ्लेशन मान लीजिए, इन्फ्लेशन मान लीजिए आपका कितने परसेंट पे था, इन्फ्लेशन था आपका पाँच परसेंट पे, तो अगर मान लो ये चार परसेंट पे आ गया, तो इस कंडीशन को बोलेंगे आपका क्या, डिसइन्फ्लेशन। क्या बोलेंगे, डिसइन्फ्लेशन। और पाँच परसेंट से ये सीधा कहाँ चले गया, जीरो को क्रॉस करते हुए, जीरो को क्रॉस करते हुए नीचे चले गए माइनस वन पॉइंट फाइव परसेंट पे, तो इसे बोलेंगे आपका क्या, डिफ्लेशन। इसे क्या बोलेंगे आपका, डिफ्लेशन। दोनों चीज़ें समझ में आ गई होंगी। डिफ्लेशन वो कंडीशन होती है जब इन्फ्लेशन आपका नेगेटिव नकारात्मक होता है, और डिसइन्फ्लेशन वो कंडीशन होती है जब आपका इन्फ्लेशन में कमी देखने को मिलती है। एक होता है आपका स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन छत्तीस बार पूछा जाता है, इसलिए ये उस तरीके की आपका इन्फ्लेशन होती है, महंगाई होती है जब इकोनॉमिक ग्रोथ क्या होती है, स्लो हो जाती है, और उसके साथ साथ आपका क्या होता है, अनएम्प्लॉयमेंट जो होता है वो हाई हो जाता है। और एक होता है हाइपर इन्फ्लेशन, ये सबसे रस्ट कंडीशन होती है। इसमें क्या होता है कि आपके दिन दिन प्रतिदिन आपका क्या होता है, रेट जो होता है ना, वो सौ सौ परसेंट से सौ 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 परसेंट से इंक्रीज होने लग जाता है। मान लो किसी चीज़ का रेट आज दस रुपये था, कल सौ रुपये हो जाएगा, परसों हज़ार रुपये हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा। तो देश तो बर्बाद हो जाता है, हाइपर इन्फ्लेशन में कई देश बर्बाद हो जाते हैं, वेनेजुएला है, ईरान है, ये देश बर्बाद हो रखे हैं हाइपर इन्फ्लेशन के चक्कर में। तो different types of the inflation की बात करें, एक डिमांड पुल इन्फ्लेशन होता है जो rising demand in the economy करता है, कॉस्ट पुश होता है, ये इंक्रीज इन कॉस्ट करता है, और राइजिंग ऑयल प्राइसेस जैसे इसका एग्जाम्पल है। कोर इन्फ्लेशन होता है inflation rate excluding the temporary factors. Wage inflation होता है inflation cause by the rising real wages. और हाइपर इन्फ्लेशन देखो, जबकि inflation over the one thousand percent a year, एक साल में किसी चीज़ का रेट एक हज़ार परसेंट से ऊपर चला जाए तो उसे हाइपर इन्फ्लेशन बोलते हैं। और इंपोर्टेड इन्फ्लेशन होता है inflation cause by the rising price of the imports due to the devaluation. अच्छा, दोनों में अंतर देख लेते हैं। अब बात करते हैं डब्ल्यू पी आई और सी पी आई की। तो होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की बात करते हैं। तो होलसेल होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में आपने पहले देखना है कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की बात करें, it measure the change in the retail price of the goods and services. याद रखना इसमें दोनों चीज़ आती हैं, गुड्स एंड सर्विस दोनों आती हैं, रिटेल प्राइस आता है। कस्ट ये क्या था, कंज्यूमर होता है जो कंज्यूम करता है, उसके लिए कौन सा रेट लग रहा है उस पर आता है। होलसेल आप जानते हैं, होलसेल मतलब ये प्रोड्यूसर के पास आता है। तो इसमें जो आता है, जो आपका मेजरमेंट देखने को मिलता है, चेंज इन द मेजरमेंट देखने को मिलता है, वो केवल गुड्स पे देखने को मिलता है। यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज दोनों आ जाती हैं, मतलब आपका क्या आ जाता है, उत्पाद या सामग्री जो बोलेंगे, और जो आपका क्या होता है सर्विसेज होती है, सेवा शुल्क, तो सर्विसेज इसमें नहीं आती। It measure change in the price of the goods change by the wholesaler, ठीक है ना। अच्छा, CPI released a monthly basis, तो सीपीआई जो होता है, जो आपका इंडेक्स होता है वो हर महीने आपका रिलीज होता है, जबकि डब्ल्यूपीआई आपका वीकली बेसिस पे होता है। सीपीआई जो होता है वो दोनों के लिए लगता है, आपका गुड्स एंड सर्विसेज के लिए लगता है, वो दोनों उसमें इंक्लूड होते हैं। सीपीआई में गुड्स एंड सर्विसेज दोनों इंक्लूड होती हैं, जबकि डब्ल्यूपीआई में केवल गुड्स होता है। अच्छा, it include about the eight categories of the products and the services, और इसमें केवल क्या आती है आपके, देखो लिखा हुआ है, it include the primary article जैसे fuels, power and the manufacture goods आता है। इसका जो बेस ईयर होता है सीपीआई का, याद रखना बेस ईयर जो होता है कैलेंडर ईयर होता है, मतलब जनवरी से लेकर दिसंबर के बीच ये आपका सीपीआई होता है। वहीं अगर डब्ल्यूपीआई की बात करिए, फाइनेंशियल ईयर होता है, और भारत में जो चलता है वो अप्रैल जानते हैं आप, अप्रैल से लेकर चलता है कहाँ तक, मार्च तक। एक और चीज़ याद रखना कि आरबीआई का जो पहले क्या होता था आपका फाइनेंशियल ईयर होता था, वो जुलाई में स्टार्ट होता था और जून तक चलता था। अब इन्होंने हटा के उसे फिर से कितना कर दिया, अप्रैल और मार्च ही कर दिया, ठीक है ना, अप्रैल टू मार्च। आपका जो क्या होता है एजुकेशनल ईयर चलता है, वो भी क्या चलता है, अप्रैल टू मार्च चलता है। अच्छा, it calculate the final stage of the inflation, याद रखना कि मुद्रास्फीति का जो आपका क्या होता है फाइनल फाइनल स्टेज होती है, वहाँ पे कैलकुलेट होता है सीपीआई, जबकि ये फर्स्ट स्टेज पे काउंट हो जाता है, कौन सा, डब्ल्यूपीआई। नेक्स्ट चलते हैं, CPI is important importance to the general public. ये इसका सीपीआई का जो सीधा आपका डायरेक्ट मतलब जाता है वो जनरल पब्लिक से जाता है, कंज्यूमर से जाता है, जबकि डब्ल्यूपीआई का कंज्यूमर से कोई लेना देना नहीं है। इसका जो होता है important to those who keeps track of the wholesale prices, इसका जाता है आपका किसके पास, होलसेलर के पास, ठीक है ना। होलसेल आपको पता होगा, होलसेल रेट अलग होते हैं, जैसे आपका चाय चाय का अलग ही होलसेल होगा, होलसेलर अलग होगा, वो बेचेगा अपना प्रोडक्ट किसी के पास, ठीक है ना, रिटेलर के पास, तो ये याद रखना। अच्छा, आगे चलते हैं, तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, जैसे ये कोई रिपोर्ट आई थी तो ऊपर पढ़ के फ़ायदा नहीं हमें, 2020 की है।
तो, तो एक होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, एक होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स। यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि ड्रॉप्ड हुआ था आपका 6.69%, तो इसे याद करने की जरूरत नहीं, मैं सिर्फ समझा देता हूँ। देखो ये वाला पॉइंट पढ़ना है हमने। However the retail inflation continue to grow the beyond the Reserve Bank of India RBI upper margin of the 6%। अच्छा, मॉनेटरी पॉलिसी थी ना, उसने क्या कर रखा है, आरबीआई ने फिक्स कर रखा है कि आपका जो आई थिंक ये उर्जित आर पटेल की रिकमेंडेशन थी 2014 की, कि जो इन्फ्लेशन रेट है ना वो फोर प्लस माइनस टू होना चाहिए। मतलब 4% अगर साल में 4% बढ़ता है, मतलब 100 से 104 रुपये किसी चीज़ का मूल्य हो जाता है, ठीक है ना, तो वो कितना चलना चाहिए, तो फोर प्लस माइनस टू। अगर मैं माइनस टू करूंगा तो ये कितना आ जाएगा, इस तरफ 2% आ जाएगा, और प्लस टू करूंगा तो ये 6%। मतलब आपका जो इन्फ्लेशन है वो 2% से लेकर 6% तक ही होना चाहिए। मतलब महंगाई दर जो होनी चाहिए वो 2% से 6%। मतलब अगर किसी चीज़ 100 रुपये की चीज़ है, अगर उसका मूल्य 102 रुपये हो जाता है और 106 तक रहता है तो वो ठीक है, अगर कम हुई तब भी दिक्कत और ज़्यादा हुई तो भी दिक्कत। तो ये याद रखना फोर प्लस माइनस टू है। The central government has mandated the RBI to keep the inflation within the range of the four plus minus two, recommended by the committee headed by the Urjit R Patel twenty, twenty fourteen. ये याद रखना। आगे चलते हैं, तो ये चीज़ें पढ़ के फ़ायदा नहीं है अभी। अच्छा, इन्फ्लेशन तो मैंने बता देता। देखो इन्फ्लेशन जो होता है, लिखा हुआ है कि inflation refers to the rise of the price of the most goods and services, ठीक है ना। और गुड्स एंड सर्विसेज की बात कर रहा है तो सीपीआई भी कैलकुलेट होगा, खत्म बात। अच्छा, लिखा of the daily common use such as the food, clothing, housing, recreation, transport, consumer staple, CTC. Inflation measure to the average price changes in the basket of the commodities and the services over time. Inflation indicative of the decrease in the purchasing power. Purchasing power मैंने बताया था इन्फ्लेशन क्या हो जाता है आपका कि खरीद क्रय शक्ति क्षमता, जिसे बोलते हैं क्रय शक्ति क्षमता, लोगों की खरीदने की जो पावर होती है वो खत्म हो जाती है। तभी तो क्या होती है आपकी, <coughs> क्या हो जाती है आपकी महंगाई कब बढ़ती है? महंगाई तब बढ़ती है, जैसे मैंने बताया था ना, महंगाई तब बढ़ती है जब लोगों के पास पैसा क्या होता है, ज़्यादा आ जाता है, और ज़्यादा आ जाता है तो ज़्यादा पे करने लग जाते हैं किसी चीज़ के लिए, ठीक है ना। तो decrease in the purchasing power of the unit of the country currency this could, अब अब देख रहे हो, बोल रहे हो यार ये कम कहाँ हो रहा है, ज़्यादा नहीं हो रहा, नहीं नहीं नहीं, करेंसी <laughs> कम हो गई ना। उसी चीज़ के लिए पहले आप देखो कि कोई सामान था, मतलब कोई आपने एप्पल लिया एक, अब मान लो कि उस एप्पल के लिए पहले आप दस रुपये देते थे एक एप्पल के लिए, अब आप पंद्रह रुपये दे रहे हो, तो देखो मूल्य घट, मतलब क्या हो गया, जो हमारी करेंसी है ना उसका मूल्य घट नहीं गया। पहले जो दस रुपये में मिल जाती थी अब पंद्रह रुपये में मिल रहा है, ये ज़्यादा नहीं हुआ। जो हमारी करेंसी है, हमारा जो क्या है रुपया है, उसके मूल्य में क्या आ गया, ये आपका क्या आ गई, कमी आ गई। जो चीज़ पहले दस रुपये मिल जाती है पंद्रह रुपये देने पड़ रहे हैं, तो इसे बोलते हैं आपका क्या हो रही है, करेंसी क्या हो रही है, डिवैल्यूएट हो रही है, डिवैल्यूएट, डिवैल्यूएशन या डिवैल्यूएट, ये याद रखना, ठीक है ना। तो इसे बोलते हैं decrease in the purchasing power. अच्छा नेक्स्ट चले तो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बारे में अगर मैं बात करूं तो लिखा हुआ है it is price changes for the perspective of the retail buyer, It is release by the national. अब ये याद रखना कि अब आपने याद रखना है कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो होता है वो नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस आपका जारी करता है, ये याद रखना है, ठीक है ना। और बाकी मैंने बता दिया कि गुड्स एंड सर्विस दोनों के लिए यूज होता है। अच्छा, सीपीआई जो होता है ना वो सब ग्रुप में बटा हुआ है, तो मैंने याद कर रखा है कि अच्छा सीपीआई चार तरीके से निकल के आता है। एक आता है इंडस्ट्रियल वर्कर्स, एक आता है एग्रीकल्चर लेबर, एक आता है रूरल लेबर और एक आता है रूरल अर्बन और कंबाइंड। इनको तीनों को मैंने याद कर रखा है। सीपीआई जो आप याद करोगे ना, इन्हें एयर से याद करना, एयर, एयर से याद करने के लिए एग्रीकल्चर, आई से इंडस्ट्रियल वर्कर और आर से रूरल, मैंने ऐसे याद कर रखा है। तो ये तीन जो रिपोर्ट है, मैं क्यों बोल रहा हूँ इन तीनों को अलग से याद करना है और इसको अलग से याद करना है, क्योंकि जो तीन शुरुआत की आती है ना आपकी, first three are compiled by the labour bureau. इसको कौन कंपाइल्ड करता है, मतलब ये सीपीआई पे आपका इन्फ्लेशन कौन रिलीज करता है, लेबर ब्यूरो करता है। और ये किसके अंदर आता है, ministry of the labour and the employment. तो याद रखना शुरुआत के तीन एयर, ये ministry of labour and employment, अभी कौन है, संतोष कुमार गर्ग है। और जो चौथा वाला है वो एनएसओ करता है। जैसे सीपीआई है ना, देखो लिखा हुआ ना, सीपीआई जो होता है वो कौन करता है, तो रूरल अर्बन और कंबाइंड का कौन करता है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस करती है, एनएसओ करती है। ऊपर का कौन करता है आपका, ministry of labour and employment, labour bureau करती है। तो मैंने इस तरीके से याद कर रखा है, आप भी इसी तरीके से याद करना। और जो बेस ईयर है कई बार पूछा जाता है, शायद से पिछले साल UPSC में पूछा गया था, सीपीआई का जो आपका बेस ईयर है ना, जो बेस ईयर जिसके आधार पर वो कैलकुलेट होता है, तो उसका बेस ईयर माना गया 2012। और ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है उसने इसे यूज़ किया है। और मॉनेटरी पॉलिसी जो कमेटी होती है वो सीपीआई को यूज़ करती है कंट्रोल करने के लिए इन्फ्लेशन को। याद रखना सीपीआई, सीपीआई पे कैलकुलेट होता है आपका क्या, आपका इन्फ्लेशन। होलसेल प्राइस इंडेक्स की बात करूँ तो मैंने अभी बताया ये केवल गुड्स पे होता है, बात समझ में आ गई होगी। और दूसरी बात है कि ये जो होता है मेजर क्रिटिसिज्म इसलिए होता है, होलसेल प्राइस को क्यों नहीं लिया जाता, क्योंकि इसमें क्या होता है कि पब्लिक थोड़ी बाय करती है, तो किसके पास आता है, प्रोड्यूसर के पास आता है। पब्लिक जो बाय करती है वो किस हिसाब से करती है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के हिसाब से आपके करती है। अच्छा, इसका जो बेस ईयर है, इसका जो बेस ईयर है वो आपने याद रखना है कि पहले दो हज़ार चार पाँच था, अब वो बढ़ा के कितना कर दिया गया, दो हज़ार ग्यारह बारह कर दिया गया इसका भी, ठीक है ना, 2017 की बात है। अच्छा देखो दोनों में अंतर देखो, W P I tracks inflation on the producer level, ये देखो ये किस लेवल पर करता है, प्रोड्यूसर लेवल पर करता है। CPI capture the changes in the prices level of the consumer level. WPI does not capture the changes, ये चेंज नहीं करता प्राइसेस ऑफ द सर्विसेज. अब देखो डब्ल्यूपीआई में मैंने बताया था ना केवल गुड्स आता है, सर्विसेज नहीं आती। April twenty fourteen the RBI had adopted the CPI as its key key measure of the inflation. अब मैंने बताया सीपीआई जो होता है वो मंथली बेसिस पे होता है, वीकली बेसिस पे होता है, ये आपका लास्ट पे होता है, ये फर्स्ट होता है, ये पढ़ लेना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लिखा हुआ है कि consider the following statement with respect to the insurance sector. तो लिखा hundred percent FDI under the automatic route is allowed to the Indian insurance sector. तो नहीं, ये हंड्रेड परसेंट एफडीआई नहीं है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, मतलब बाहर से कोई कंपनी आती है तो अलाउ नहीं है कि हंड्रेड परसेंट आपका क्या ऑटोमेटिक रूट। दो रूट होते हैं, एक ऑटोमेटिक होता है एक गवर्नमेंट रूट होता है। ऑटोमेटिक होता है कि गवर्नमेंट की कुछ परमिशन वगैरह लेने की जरूरत नहीं पड़ती, वो इन्वेस्ट कर सकती है। गवर्नमेंट रूट होता है कि वहाँ पे परमिशन लेना बहुत जरूरी होती है गवर्नमेंट की।
तो हंड्रेड परसेंट नहीं है, फोर्टी नाइन परसेंट के आसपास है। अच्छा, दूसरा बात करें इंश्योरेंस पेनिट्रेशन की बात करें तो ये आपका रेशियो होता है, तो मैं बता दूं रेशियो होता है आपका इंश्योरेंस प्रीमियम का किसके साथ, जीडीपी के साथ, ये रेशियो है। और अगर डेंसिटी की बात करूं तो ये इंश्योरेंस प्रीमियम का किसके साथ होता है, पॉपुलेशन के साथ होता है। ये मैं पहले ही बता चुका हूं, पहले किसी वीडियो में बताया। तो पेनिट्रेशन में आपका विद रिस्पेक्ट टू, अब इंश्योरेंस प्रीमियम आता है विद रिस्पेक्ट टू जीडीपी होता है और इंश्योरेंस डेंसिटी का विद रिस्पेक्ट टू पॉपुलेशन होता है। याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। तो सेकंड एंड थर्ड आंसर होगा, ठीक है ना, दोनों ये सही हो जाएंगे आपके, पहला वाला गलत है, हंड्रेड परसेंट नहीं है। तो अभी जो है फिलहाल में अगर देखेंगे तो insurance services at about the seven percent, तो देखो अगर बैंकिंग सर्विसेज और इंश्योरेंस सर्विसेज को मिला देना तो लगभग जीडीपी में जो कॉन्ट्रीब्यूशन है सात परसेंट के आसपास है, ये याद कर लेना। और कौन सी चीज़ें यहाँ पे समझाने के लिए, तो देखो लिखा हुआ है इंश्योरेंस पेनिट्रेशन विच वाज, तो इंश्योरेंस पेनिट्रेशन देखा जाता है जीडीपी के उसमें भी में, तो ये two point seven one percent था टू थाउजेंड वन में और दो हज़ार सत्रह में three point six nine percent हो गया था। जबकि डेंसिटी की बात करें तो लगभग कितना था आपका, तो ये पॉपुलेशन बेस पे देखा जाता है eleven point five U S dollar था दो हज़ार एक में, जो बढ़ के सेवेंटी थ्री बोल सकते हैं सेवेंटी थ्री डॉलर्स हो गया था आपका कब, दो हज़ार सत्रह में। अच्छा एक और चीज़ है, ठीक है, तो ये कितना आपका देखो छब्बीस से उनपचास परसेंट कर दिया गया था एफडीआई इंश्योरेंस सेक्टर में, ठीक है ना, ऑटोमेटिक रूट से। मैं ला रखा है यहाँ पे, ये आप हिंदी में पढ़ सकते हैं। तो ये देख लीजिए, जैसे एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री में अगर आप आएंगे ना तो एफडीआई लिमिट कितनी है, हंड्रेड परसेंट। एफडीआई का मतलब क्या होता है, मैंने बताया तो दो चीज़ें होती है, एफडीआई और एफपीआई, इसे एफआईआई भी बोलते हैं। और एफपीआई का मतलब होता है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। ये आपका शॉर्ट टर्म के लिए होता है, शॉर्ट टर्म, और ये कैसा होता है, रिस्की होता है, थोड़ा सा कैसा होता है, रिस्की होता है। और ये शेयर मार्केट के थ्रू आपका क्या होता है, इन्वेस्ट होता है। तो पैसे जितनी जल्दी आप लगाते हैं उतनी जल्दी खींच भी सकते हैं, अगर आपको लगा कि इकॉनमी क्या डाउन पे जा रही है। एफडीआई होता है लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट, और ये सिक्योर होता है, किसी भी कंट्री के लिए सिक्योर होता है आपका कौन सा, आपका एफडीआई, ठीक है ना। यहाँ पर क्या करना, जैसे आपकी कौन सी, मान लो जैसे शाओमी आ गई, शाओमी रेडमी का यहाँ पे आपका है, सैमसंग का है, आपका क्या है, यहाँ पे प्लांट्स लगे हुए हैं, तो इतना जल्दी नहीं होता उन्हें। अगर मान लो कि इकॉनमी डाउन जा रही है तो ऐसा थोड़ी नहीं कि वो अपना पूरा आ, बोल सकते हैं बोरिया बिस्तर बांध के निकल जाएंगे, नहीं, वो अपना काम देखेंगे, ठीक है ना, और उनसे काम भी मिलता है। एफडीआई बहुत ज़रूरी होता है, एफडीआई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी किसी भी देश के लिए, ठीक है ना। और भारत नौवें नंबर पर आता है एफडीआई को बोल सकते हैं कैच करने के मामले में, ठीक है ना। पहले नंबर पे आपका यूएसए आता है, मैंने पिछले पिछली वीडियो में शायद से ये चीज़ बता चुका हूँ। पहले नंबर पे यूएसए, दूसरे नंबर पे चाइना है, भारत नौवें नंबर पे आता है एफडीआई के मामले में, कलेक्ट करने के मामले में। तो भारत ने कौन कौन सा सेक्टर है, तो एग्रीकल्चर एनिमल हस्बेंड्री में हंड्रेड परसेंट है, ऑटोमेटिक रूट है। प्लांटेशन जो प्लांटेशन सेक्टर है उसमें हंड्रेड परसेंट है, ऑटोमेटिक रूट है। माइनिंग में हंड्रेड परसेंट है, ऑटोमेटिक है। पर याद रखना माइनिंग को लिग्नाइट में भी आपका हंड्रेड ऑटोमेटिक है, पर माइनिंग अगर बात करें टाइटेनियम वगैरह की जो प्रीसियस एलिमेंट्स हैं वहाँ पर भी हंड्रेड परसेंट है, पर गवर्नमेंट रूट है। बात समझ में आ गई? तो याद क्या करना है, देखो एग्रीकल्चर और ये प्लांटेशन भी वहीं आ जाएगा, माइनिंग भी, और माइनिंग और कोल, लिग्नाइट और माइनिंग, ये भी सारे हंड्रेड परसेंट, इस तरीके से याद कर सकते हो।
पेट्रोलियम नेचुरल गैस में भी आपका हंड्रेड परसेंट है, ऑटोमेटिक रूट है। Petroleum and natural gas refining by the public sector undertakings में ये आपका फोर्टी नाइन परसेंट है ऑटोमेटिक। ये पढ़ लेना है कि ये किसके लिए, ये किसके लिए, ये एक्सप्लोरेशन के लिए आपका, किसके लिए, रिफाइनरी के लिए। अच्छा, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में कितना आता है, तो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में हंड्रेड परसेंट आओ, हंड्रेड परसेंट करो, पर एक कंडीशन है, ऑटोमेटिक रूट से आप फोर्टी नाइन परसेंट तक कर सकते हो। मतलब कोई कंपनी है भारत में इन्वेस्ट करना चाहती है, उन पचास परसेंट कर ले ऑटोमेटिक रूट से, सरकार को पूछने की भी ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी। पर अगर उसका शेयर बड़ा है, यहाँ की कंपनी मान लो आपकी क्या है, कोई कंपनी है यहाँ की एक्स कोई कंपनी भारत की ही है और वाई कोई कंपनी है, तो अगर इसका देखो फिफ्टी वन परसेंट इसका फोर्टी नाइन परसेंट है, तब कोई दिक्कत नहीं है, तब ऑटोमेटिक रूट से हो जाएगा। पर अगर इसका फोर्टी नाइन परसेंट से ऊपर क्या, मान लो ये फिफ्टी वन परसेंट है, ये फोर्टी नाइन परसेंट है, तब इसे गवर्नमेंट रूट से आना पड़ेगा। मतलब गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को पूछना पड़ेगा, गवर्नमेंट को आ, बताना पड़ेगा, ठीक है ना। ब्रॉडकास्टिंग में देखें तो हंड्रेड परसेंट है ऑटोमेटिक रूट से। आ, दूसरा जो केबल वाला है ये तो आपका कैसा है, जैसे डी टी एच वगैरह आ गया, ब्रॉडकास्टिंग जो उसमें भी आपका हंड्रेड परसेंट है। अच्छा, ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट सर्विसेज में आपका फोर्टी नाइन परसेंट है, गवर्नमेंट के लिए चाहिए। Uplinking non news current affairs, downlinking of the TV channels, ये उसमें हंड्रेड परसेंट है, ऑटोमेटिक रूट है। प्रिंट मीडिया का देखें तो सबसे कम है, ट्वेंटी सिक्स परसेंट है, गवर्नमेंट रूट से आना पड़ता है। और पब्लिशिंग प्रिंटिंग का देखना तो हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट है। पब्लिकेशन का देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट है। सिविल एविएशन एयरपोर्ट का देखेंगे हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक है। Civil aviation air transport services का हंड्रेड परसेंट है, पर वही है कि ऑटोमेटिक रूट से फोर्टी नाइन परसेंट है, उससे ऊपर जाओगे तो गवर्नमेंट रूट से आपको आना पड़ेगा। अच्छा, नेक्स्ट है सिविल एविएशन। अच्छा, एक और चीज़ याद रखना, यहाँ पे लिखा हुआ ना देखो हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट रूट से अगर एन आर आई है ऑटोमेटिक, अच्छा सॉरी हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक अगर वो भारत का कोई है, विदेशी नहीं है, भारत का ही एन आर आई है पर, तो वो हंड्रेड परसेंट कर सकता है ऑटोमेटिक रूट से। अच्छा, सिविल एविएशन में हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक है। Construction development and township housing build up infrastructure में आपका हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक है। इंडस्ट्रियल पार्क्स में आपका हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक है। Satellite establishment and the operation subject to the sectoral guidelines of the department of the space ISRO hundred percent government है। प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसीज का सेवेंटी फोर परसेंट है, फोर्टी नाइन परसेंट ऑटोमेटिक रूट से, उससे फोर्टी नाइन से सेवेंटी फोर परसेंट तक अगर आप जाते तो गवर्नमेंट रूट से आना पड़ेगा। टेलीकॉम सर्विसेज में हंड्रेड परसेंट है, ऑटोमेटिक रूट है फोर्टी नाइन, फिर उससे ऊपर आपका गवर्नमेंट के थ्रू आना पड़ेगा। Cash and the carry wholesale trading आपका हंड्रेड परसेंट है ऑटोमेटिक रूट से। ई कॉमर्स एक्टिविटीज हंड्रेड परसेंट है ऑटोमेटिक रूट से। सिंगल ब्रांड रिटेल है आपका हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक है आपका फोर्टी नाइन परसेंट, उससे ऊपर आपका गवर्नमेंट रूट से आना पड़ेगा। मल्टी ब्रांड रिटेल आपका फिफ्टी वन परसेंट है गवर्नमेंट रूट से। ड्यूटी फ्री शॉप आपका हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक रूट से। अब आप बोलोगे इतना सारा क्यों पढ़ा रहे हो, अरे पढ़ लेना, ये इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी पूछ सकता है, ठीक है ना। सिर्फ इतना इतना लिख देना मेन मेन, और कम से कम वो तो लिख लो जिनमें हंड्रेड परसेंट है, ठीक है ना, कम से कम उनका लिख दो, और जिनका बिल्कुल ट्वेंटी सिक्स परसेंट एक ही था उसे लिख दो, ठीक है ना। अलग अलग ग्रुप बना दो, कहाँ पर आपका फिफ्टी वन परसेंट है, कहाँ पे आपका सेवेंटी फोर परसेंट है, वो अलग अलग बना दो कैटेगरी, और एक दो बार रट्टा मारो हो जाएगा। रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर में देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक रूट से आ सकता है। असेट रिकंस्ट्रक्शन में हंड्रेड परसेंट है, ऑटोमेटिक है। बैंकिंग प्राइवेट सेक्टर में सेवेंटी फोर परसेंट है, फोर्टी नाइन परसेंट तक ऑटोमेटिक, उसके ऊपर अगर जाएंगे तो गवर्नमेंट रूट से आना पड़ेगा। बैंकिंग पब्लिक सेक्टर में ट्वेंटी परसेंट गवर्नमेंट रूट है।
क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी जो है सीआईसी जो 100% ऑटोमेटिक रूट है। Infrastructure company in the security market आपका 49% ऑटोमेटिक रूट है। और देखो इंश्योरेंस के बारे में उस, उसने पूछा था, जरूरत थोड़ी कि इंश्योरेंस के बारे में, बैंकिंग के बारे में पूछ सकता है, रेलवे के बारे में पूछ सकता है, तो 49% ऑटोमेटिक रूट है। पेंशन सेक्टर में जाएंगे 49% ऑटोमेटिक है। पावर एक्सचेंज में आपका 49% ऑटोमेटिक है। वाइट लेवल एटीएम ऑपरेशन में 100% ऑटोमेटिक है। Financial services activities regulatory by the RBI, SEBI, IRDA और एनी अदर रेगुलेटरी, तो उसमें 100% ऑटोमेटिक है। फार्मास्यूटिकल में जाएंगे 100% ऑटोमेटिक है। फील्ड में जाएंगे तो 100% ऑटोमेटिक है 74 तक, और 74 से ऊपर आपको गवर्नमेंट रूट लेना पड़ेगा। फूड प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग में अगर देखेंगे produce in India 100% government है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है in the context of the Indian economy what are the ways and mean. ये पहले भी क्वेश्चन मैंने करा रखा है। तो ये क्या होता है, आपका टेम्पररी लोन सिस्टम होता है एडवांस, ठीक है ना, टेम्पररी लोन एडवांस सिस्टम होता है आरबीआई टू सेंट्रल और द स्टेट गवर्नमेंट को जो देती है। आरबीआई जो लोन देती है टेम्पररी लोन सेंटर्स को भी स्टेट गवर्नमेंट को भी, तो ये किसके उससे आता है, तो इसे बोलते हैं W M A route, ways and means, ठीक है ना। तो ये देख लीजिए, पढ़ लेते हैं। तो लिखा हुआ है देखो, the Reserve Bank of India gave the temporary loan facility to the centre and the state government as a banker to the government. The temporary loan facility is called the ways and mean advances. तो आपका कौन सा सही हो जाता है, थर्ड वाला सही हो जाता है। Facility is provided to help them tide over the temporary mismatch of in the cash flow of their receipt and the payment. जो आपका guidelines under the section 75 sorry 17(5 के अंदर आता है आरबीआई एक्ट 1934 के। There are the two types of the WMA, एक स्टेट नॉर्मल आता है, एक स्पेशल लेवल आता है। While the normal WMA is a clean advance without the collateral, special WMA is a secured advance provided against the pledge of the government of India dated security. Next लिखा हुआ the WMS scheme of the central government was introduced. अगर कभी पूछा जाएगा WMS scheme कब इंट्रोड्यूस हुई तो फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1997 को हुई थी। The WMS scheme was designed to meet the temporary mismatch in the receipt and the payment of the government. अच्छा, लिखा हुआ था WMA is a loan facility from the RBI, ये 90 दिन का होता है, which implies that the government has to vacate the facility after the 90 days. पर उसके ऊपर एक कंडीशन आती है, मैं बता दूंगा अभी। The interest rate of the WMA is the current currently charge on the repo rate, ये रेपो रेट पे होता है और रेपो रेट अभी कितना आपका 4% है। The limit of the WMA are mutually decided by the RBI and the government of India. तो ये हिंदी में पढ़ लेना आप लोग, ठीक है ना, पीडीएफ शेयर कर दूंगा। तो देखो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के लिए, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए the limit and the period of the W is decided by the central government in the consultation with the RBI. और आगे लिखा था interest rate of the W is same as the repo rate till the 90%। अब देखो अगर 90 दिन के अंदर तक ले लेते हो तो रेपो रेट पे मिल जाएगा, पर अगर उससे ऊपर जाता है तो रेपो रेट और 1% आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। और ये कितने दिन के लिए आपका चलता है, तो मैक्सिमम 10 दिन लगातार चलेंगे वर्किंग डेज पे, तब तक के लिए चलता है आपका, ठीक है ना, मतलब इस, इस टाइम के लिए आप ले सकते हैं। अच्छा, स्टेट्स के लिए आता था limit varies from the state to state depend upon the economic size of the state, allowing the maximum of the 14 consecutive working days.
अच्छा बात करें, चलो ये तो पढ़ लेना। ये देखो शॉर्ट टर्म बोरिंग जो बाई स्टेट्स किस तरीके से आता है, एक तो डब्ल्यू में आता है, उसमें एक आता है स्पेशल, एक आता है नॉर्मल, जो मैंने बताया था। इस पर स्पेशल ड्राइंग फैसिलिटी जो स्पेशल डब्ल्यू एम ए होता है उसमें क्या होता है, उसमें आपको रेपो रेट से एक परसेंट कम में मिलता है। मतलब अगर चार परसेंट है तो स्पेशल यही होता है, एक परसेंट कम मिलेगा और आपको तीन परसेंट पे पैसा मिल जाएगा। नॉर्मल कंडीशन में रेपो रेट पे मिलता है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी में देखेंगे तो वो थोड़ा आपका क्या होता है, कॉस्टली होता है, उसमें दो परसेंट आपको आपका क्या होता है ऊपर होता है, मतलब आपका चार परसेंट प्लस दो परसेंट ये छः परसेंट पे आपको मिलेगा, ठीक है ना। और इसके लिए आपको पाँच दिन और एक्स्ट्रा मिलते हैं और fourteen consecutive day working day मिलते हैं। और beyond the R B I would stop the payment. अच्छा इक्कीस दिन बाद क्या कर देगी, पेमेंट को स्टॉप कर देगी अगर ये आपका पे नहीं होता है। The limit of the for the number of the day state can be OD during the quarter is thirty six days, और अब कितना हो गया, पचास दिन कर दिया गया है। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है कि the method that is applied where the work is undertaken to customer special requirement. तो जब कस्टमर की स्पेशल रिक्वायरमेंट होती है तो जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग होती है। तो मैं पढ़ लेता हूँ, देखो हिंदी में कार्य आदेश की लागत बोला जाता है, पर इंग्लिश में पढ़ना अगर इकोनॉमिक्स होगा तब जाके आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो लिखा हुआ जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग क्या है, देखो if it is costing method use to determine the expense of the producing the each product according to the customer special requirement. It include the direct material, direct labour and the manufacturing overhead of that particular job. A company that produces a custom made the laptops or the other electronic device इसका example है। Therefore the method that is applied when the works is undertaken to the customer special requirement. अब सिंपल सी बात है, कस्टमर बोलेगा जी मुझे कंप्यूटर मुझे क्या चाहिए, लैपटॉप में ये चीज़ चाहिए, ये चीज़ चाहिए, तो उस हिसाब से बिकता है कि नहीं बिकता, तो इसे बोलते हैं जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग बोलते हैं। और उस हिसाब से उसका क्या लैपटॉप तैयार कर दिया जाता है। अब लैपटॉप तो पहले से बना हुआ रहता है, पहले जब आप सिस्टम वगैरह लेते थे, कंप्यूटर वगैरह, तो जो सिस्टम आप तैयार करते थे तो अपने हिसाब से बनाते थे कि नहीं बनाते थे, उस हिसाब से आपको क्या करता था जो बेचने वाला रहता था, जो सेलर होता था, उस उस तरीके से आपको जो सीपीयू होता है, जैसे सीपीयू बोलते हैं, जो आपका सिस्टम होता है उसे बना के दे देता था। तो इसी तरीके से लैपटॉप भी आते हैं, भाई कितने जीबी की रैम चाहिए भाई आपको, कितना आपको हार्ड डिस्क चाहिए, ठीक है ना, कितने का प्रोसेसर चाहिए, कितने पावर का प्रोसेसर चाहिए, आपके हाथ में होता है। तो इसे बोलते हैं आपको job ordering, job order costing. Next आता है आपका लिखा हुआ एडिशनल इन्फॉर्मेशन। तो यूनिट कॉस्टिंग देखो लिखा हुआ unit cost refer to the total amount of the expense incurred in the order to produce a single product of service. Unit है ना, तो यूनिट मतलब single. It include the all fixed and the variable cost associated with the production of that goods और सर्विसेज। बैच कॉस्टिंग देखेंगे तो बैच में क्या होता है, बैच होते बनते हैं, पर जो बैच होते हैं वो सारे के सारे कैसे होते हैं, आइडेंटिफिएबल होते हैं। आइडेंटिफिएबल होते हैं मतलब अलग होते हैं, एक बैच दूसरे बैच से क्या होगा, अलग होगा। Each batch can be identified separately with a different cost and will be the given a separate batch number. Terminal cost देखेंगे तो ये कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग होती है, नॉन रिपीटेटिव नेचर इसमें देखने को मिलता है। आप इससे क्या पढ़ सकते हैं, हिंदी में पढ़ सकते हैं।
नेक्स्ट चलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अच्छा, opportunity cost are the also known as, opportunity को जो बोला जाता है ना वो होता है आपका कौन सा, ऑल्टरनेटिव, ठीक है ना। अवसर लागत जो होती है, वैकल्पिक लागत होती है। तो मैं पढ़ लेता हूँ, देख लीजिए opportunity cost, it means what you have, what you are gaining, आप कितना गेन कर रहे हैं, and at the same time what you may be giving up, आप कितना गेन करते हैं, कितना कमाते हैं और कितना आप दे देते हैं। तो ये आता है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में। तो मैं बताता हूँ, देखो लिखा, it refer to the value of the other choice sacrifice, sorry sacrificed while the choosing a better suitable alternative when an employed person is free and wasting time on the weekend। जैसे मैं बता दूंगा कि वीकेंड्स में अगर उसकी छुट्टी है, दो दिन उसकी छुट्टी पड़ती है, अपॉर्चुनिटी किस तरीके से, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट किस तरीके से आती है कि वो वीकेंड में क्या कर दे, काम करना स्टार्ट कर दे, तो उसको क्या मिल जाएगा, आपका पैसा मिल जाएगा। ये होता है आपका ऑल्टरनेटिव सोर्स। कौन सा होता है, ऑल्टरनेटिव। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो होता है वो ऑल्टरनेटिव कॉस्ट भी माना जाता है। स्पिल ओवर जो होता है ना उसमें क्या होता है, डैमेज पड़ता है। तो स्पिल ओवर जैसे लिखा, it is a term use to describe the some damage और the loss that the market activity cause by the third party. Third party वो होती है जो किसी काम को आ, करती है। जैसे मान लो कोई फर्म है, आ, जैसे कोई फर्म है गवर्नमेंट ऑफ, दो फर्म है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मान लो और आपका कोई फर्म आ गई एक्स फर्म मान लो। अब एक्स फर्म ने कॉन्ट्रैक्ट लिया गवर्नमेंट से किसी प्रोजेक्ट के लिए पूरे भारत में, तो ये पूरे भारत में थोड़ी नहीं फैली होगी जो ये पूरा काम कर ले, कर लेगी। तो ये क्या करेगी, किसी थर्ड पार्टी को क्या देगी, वाई को क्या दे देगी, काम दे देगी अलग अलग स्टेट्स स्टेट्स में कि भाई उत्तराखंड में कौन देखेगा, वाई देखेगा, जेड कहाँ देखेगा आपका, कहाँ देखेगा, हिमाचल में देखेगा। इस तरीके से थर्ड पार्टी होता है आपका। तो लिखा हुआ है here the third party ends up paying even when he was not the buyers और the sellers and had no part in the original decision. Spill over cost is also known as the negative externality. तो ये थोड़ा याद रखना। मनी कॉस्ट देख लेते हैं, it refer to the expense incurred by the firms to produce the goods and services. Money cost is also known as the nominal cost. और एक्सटर्नल कॉस्ट देखें तो it refer to the economic concept of the uncompensated environmental और social effect when the people buy fuel for a bike. जब लेते हैं they pay for the production of the fuels, तो किसके लिए पे कर रहे हैं, प्रोडक्शन के लिए कर रहे हैं, इंटरनल कॉस्ट है, and not for the cost of the burning that fuel, जलाने के लिए नहीं कर रहे, which would be the air pollution. External cost are known as the externalities. तो ये याद कर लेना, हिंदी में लिखा हुआ है, यहाँ से पढ़ लेना, आज जुकाम लगा हुआ है, ठीक है यार, मैनेज कर लेना, ठीक है ना। थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है आपको भी मेरी आवाज़ सुनने में, ठीक है ना, तो माफ़ करना, इस वीडियो में मेरी तबीयत उतनी बेहतर नहीं है, जुकाम लगा पड़ा है, तो मैं मैनेज कर लेना। तो लिखा हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते, दो ही क्वेश्चन अब लिखा, which of the following industries does not use the processing costing. तो ये आपका कौन सा प्रोसेसिंग कॉस्ट जो होती है ना वो सिंगल होता है, सिंगल कॉस्ट में लिया जाता है। तो ऑयल रिफाइनरीज उसमें आ जाती हैं, डिस्टिलरीज उसमें आ जाती है, शुगर आ जाती है। एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग में अलग अलग पार्ट्स होते हैं आपके, उनका अलग अलग रेट होता है, तो प्रोसेस कॉस्टिंग में नहीं आता। बात समझ में आई? तो ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, कहाँ से पढ़ूँ मैं, तो यार ये खुद पढ़ लेना जहाँ से मैं आपको बता सकूँ बेहतर।
हाँ देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि process costing is not used in the aircraft manufacturing industry as the manufacture manufacturing aircraft does not involve the production of the similar product. एक ही जैसे प्रोडक्ट थोड़ी नहीं होते, वो स्वयं सेम प्रोडक्ट के लिए आपका प्रोसेस कॉस्टिंग आती है। इसके जैसे इंजन हो गया, फ्यूल टैंक हो गया, फ्लैप्स हो गया, नेविगेशन लाइट हो गया, एलिवेटर हो गया, तो इनका क्या होता है, रेट अलग अलग होता है। तो इसीलिए इसके लिए प्रोसेसिंग जो प्रोसेस कॉस्टिंग होता है उसे यूज़ नहीं करते, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्ट को यूज़ करते हैं उसके लिए। तो ये याद रखना, हिंदी में पढ़ सकते हैं पूरा, ठीक है ना, ये सारा लिखा हुआ है, आप पढ़ लेना। फिर लिखा हुआ है एबीसी लिमिटेड कोई company has profit after the tax, उसने टैक्स पे किया, उसके बाद उसका जो प्रॉफिट था वो कितना था, प्रॉफिट था एटी थाउजेंड का। उसमें क्या था कि डेप्रिसिएशन कितना था, पंद्रह हज़ार का था। डेप्रिसिएशन कितना था, मूल्यह्रास पंद्रह हज़ार रुपये का था। फिर बोल रहा है डिक्रीज इन द डिबेटर्स, जो लेन देन था उसके लेन देन में कितना दे दिया डिबेटर्स को, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो बोल रहा है what is the cash flow, तो कैश फ्लो सबको जोड़ दो, कैश फ्लो में सबको जोड़ देते हैं, eighty thousand, fifteen thousand, twenty five thousand, तो forty thousand, eighty thousand, one twenty thousand, ये कैश फ्लो था। ये लेनदारी हो गई थी, ये उसका क्या बोल सकते हैं, मूल्य ह्रास हो गया था, और ये प्रॉफिट था उसका, तीनों जुड़ जाते हैं कैश फ्लो में, बस इतना याद रखना आप लोगों ने, ठीक है ना, ये देख लेना। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 61 टू 70। इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा और व्हाट्सएप ग्रुप में भी शामिल, अ, शेयर कर दूंगा। यूट्यूब पे अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूल, अ, लाइक शेयर करना ना भूलें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जितनी भी आपकी क्या होंगी मेरे द्वारा वीडियो बनाई उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता जाए। वीडियो का लिंक मैं फेसबुक पे भी शेयर कर दूँ, वहाँ से भी आप वीडियो देख सकते हैं, और हम इंस्टाग्राम पर भी है, वहाँ पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और अगर दिक्कत हुई होगी क्योंकि मुझे जुकाम लगा हुआ है तो उतना बेहतर निकल के नहीं आया आज, कोशिश करूँगा एक और वीडियो बनाने की, थोड़ा मैनेज कर लेना क्योंकि पढ़ना तो है भाई, पढ़ना तो पड़ेगा और बेहतर पढ़ना पड़ेगा, और कुछ जो आपके ज़्यादा टफ सब्जेक्ट होते हैं उन्हें और अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। तो मिलते हैं फिर, तब तक मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट टाइम पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।